खबर के दिल्ली से आज जारी होगी JJP ASP की पहली लिस्ट। जी हां, 15 से 20 उम्मीदवारों के नाम इस लिस्ट में शामिल होंगे, ये माना जाता है। उचाना से दुष्यंत चौटाला उम्मीदवार हो सकते हैं, डबवाली से दिग्विजय चौटाला को टिकट मिल रहा है और जुलाना से विधायक अमरजीत ढांडा को मिल सकती है टिकट। चरखी दादरी से राजदीप फोगाट हो सकते हैं उम्मीदवार। टिकट वितरण में युवाओं और महिलाओं पर फोकस पार्टी रखने वाली है। तो लगातार देखिए चुनावी माहौल में टिकटों के आवंटन पर मंथन और इसी बीच आपको बता दें कि जेजेपी के साथ गठबंधन ASP का के ASP जेजेपी की ये पहली सूची आज जारी हो सकती है। इस पहली सूची में 15 से 20 नाम शामिल हो सकते हैं। उम्मीदवारों की लिस्ट में उचाना से दुष्यंत चौटाला का नाम सबसे ज्यादा चर्चाओं में देखिए है। इधर डबवाली से दिग्विजय चौटाला चुनावी रण में उतर सकते हैं। जुलाना से विधायक अमरजीत ढांडा को टिकट मिल सकता है। चरखी दादरी से राजदीप फोगाट को टिकट मिल सकता है। और ज्यादा जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ Khabrain Abhi Tak के पॉलिटिकल एडिटर अनिल मोट जुड़ चुके हैं। अनिल, जिस तरह से जेजेपी और ASP के गठबंधन के बाद लगातार ये है कि टिकटों पर मंथन हो रहा है, कब तक लिस्ट आ सकती है?
बिल्कुल देखिए आरती, जेजेपी और ASP की तरफ से उम्मीदवारों की पहली लिस्ट आज जारी कर दी जाएगी। Khabrain Abhi Tak की तरफ से पहले सबसे पहले ये जानकारी शेयर की जा रही है। ये जेजेपी और azad Samaj Party आज उम्मीदवारों की अपनी पहली लिस्ट जारी कर देगी। अगर बात करें दोनों ही पार्टियों की तरफ से कुल मिलाकर 15 से 20 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की जाएगी। जेजेपी की अगर बात करें, उचाना से एक बार फिर चुनावी मैदान में दुष्यंत चौटाला रहने वाले हैं। दुष्यंत चौटाला जेजेपी के उचाना से उम्मीदवार रहेंगे और दुष्यंत चौटाला की तरफ से नामांकन के पहले दिन यानी कल ही जो है नामांकन वो दाखिल किया जाएगा। इसके अलावा जेजेपी के दूसरे उम्मीदवारों की बात करें, जो हमें पता लगा है कि डबवाली से दिग्विजय चौटाला चुनावी मैदान में रहने वाले, वहीं जुलाना से अमरजीत ढांडा जो पार्टी के विधायक भी हैं उनको पार्टी टिकट देने जा रही है। इसके अलावा चरखी दादरी से राजदीप फोगाट को पार्टी की टिकट मिलने जा रही है। यानी हालांकि बीजेपी और कांग्रेस की दोनों ही पार्टियों की बात करें, दोनों पार्टियां लगातार बैठकें कर रही है, मंथन कर रही है टिकटों को लेकर, लेकिन टिकटों के मामले में इनेलो पहले बाजी मार चुके, इनेलो की दो सूची जारी हो चुकी है। इसी तरीके से जेजेपी और ASP की आज जो संयुक्त जो लिस्ट आज आनी है दोनों ही पार्टियों की तरफ से, उनकी आज पहली लिस्ट जारी कर दी जाएगी। जेजेपी की और ASP की अगर बात करें, दोनों ही पार्टियों की तरफ से कुल 15 से 20 नामों की घोषणा की जाएगी। उचाना से एक बार फिर चुनावी मैदान में दुष्यंत चौटाला रहने वाले हैं, क्योंकि दुष्यंत चौटाला उचाना से विधायक भी एक बार फिर उचाना से चुनावी मैदान में होंगे।
जी।
उचाना से उनके सामने बृजेंद्र सिंह जो चौधरी बीरेंद्र सिंह के बेटे हैं, हिसार से सांसद रह चुके हैं, वो उनके सामने होंगे, क्योंकि कांग्रेस से बृजेंद्र सिंह की टिकट लगभग फाइनल मानी जा रही है। तो यानी उचाना सीट एक बार फिर हॉट सीट होने जा रही है। उचाना सीट पर एक बार फिर बड़ा मुकाबला होने जा रहा है। इसी तरीके से डबवाली से फिलहाल कांग्रेस के विधायक है अमित सियाग, उस सीट पर दिग्विजय चौटाला चुनाव मैदान में होंगे। दिग्विजय चौटाला इस बार विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं इस बार भी, और डबवाली से पार्टी की तरफ से उनको
अच्छा देखिए, पहले उचाना सीट की बात कर लेते हैं अनिल। जी अनिल।
देखिए, उचाना से दुष्यंत चौटाला फिर से चुनावी रण में उतर रहे हैं, ये लगभग तय माना जा रहा है। पहले वो वहां से देखिए विधायक बने थे, काफी उन्होंने रिकॉर्ड एक तरह से तोड़ दिया था, लेकिन अब क्या माना जाता है, किस आधार पर आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे?
देखिए, उचाना सीट की अगर बात करें, उचाना सीट पर इस बार दुष्यंत चौटाला की राह उतनी आसान नहीं रहने वाली, क्योंकि 2019 की अगर बात करें, 2019 में जो दुष्यंत चौटाला ने एक बड़ी जीत वहां पर दर्ज की थी, चौधरी बीरेंद्र सिंह के परिवार के खिलाफ वो चुनाव मैदान में आए थे, बड़ी जीत दर्ज करके वो विधायक बने थे, फिर बीजेपी और को समर्थन देने के बाद वो डिप्टी सीएम बने थे। लेकिन इस बार परिस्थितियाँ कुछ अलग है। इस बार लोगों में काफ़ी नाराजगी है दुष्यंत चौटाला को लेकर। उसकी खास एक सबसे बड़ी वजह तो यही है कि जब दुष्यंत चौटाला को दो हज़ार उन्नीस में जो मैंडेट मिला था वो मैंडेट बीजेपी के खिलाफ मिला था और दुष्यंत चौटाला बीजेपी के साथ चले गए। सबसे बड़ा गुस्सा तो दुष्यंत चौटाला को लेकर ये है। दूसरा, चाहे किसान आंदोलन की बात करें, पहलवानों के मुद्दे की बात करें, इन तमाम मुद्दों पर भी कहीं ना कहीं दुष्यंत चौटाला के खिलाफ लोगों में गुस्सा तो इस बार दुष्यंत चौटाला के लिए रहा उतनी आसान नहीं रहने वाली। बृजेंद्र सिंह इस बार कितना कड़ा मुकाबला दुष्यंत चौटाला को देने वाले हैं, क्योंकि बृजेंद्र सिंह के हाथ में इस बार कांग्रेस की टिकट होगी। कांग्रेस की टिकट पर बृजेंद्र सिंह दुष्यंत चौटाला से चुनावी मैदान में रहने वाले हैं। यानी जो उचाना सीट है, हॉट सीट है, एक बार फिर इस सीट पर बड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा।
जी।
बृजेंद्र सिंह और दुष्यंत चौटाला की लड़ाई इस सीट पर देखने को मिलेगी। हालांकि इस बार बृजेंद्र सिंह कहीं ना कहीं उनकी तरफ से दावा किया जा रहा है कि इस बार वो हर हालत में जो पिछली जो हारें थी उन हारों का बदला लेंगे। और जैसे मैंने आपको बताया कि दुष्यंत चौटाला के लिए राह उतनी आसान नहीं रहने वाली, क्योंकि जो दुष्यंत चौटाला सरकार में थे, डिप्टी सीएम रहे हैं, उस बात की जो नाराज़गी है, जो लोगों में गुस्सा है, चाहे किसान आंदोलन का गुस्सा हो, महिला पहलवानों का गुस्सा हो, ये सारे के सारा जो गुस्सा है दुष्यंत चौटाला को इस विधानसभा चुनाव में फेस करना पड़ सकता है।
अच्छा अनिल, देखिए अब हम बात कर लेते हैं डबवाली सीट की भी। तो बता दें हम दर्शकों को कि दिग्विजय चौटाला डबवाली से चुनावी रण में उतर सकते हैं। अब इस सीट के बारे में बात कर लेते हैं। दिग्विजय चौटाला, देखिए डबवाली सीट को लेकर उनकी तरफ से भी एक तरह से बयान दिया गया था कि डबवाली सीट हम जीतने का काम कर रखे हैं। क्या कुछ इस सीट पर संभावनाएं नजर आती हैं, क्या कुछ यहाँ पर मुकाबला बनता नजर आता है?
देखिए, डबवाली सीट की अगर बात करें, डबवाली सीट पर कांग्रेस की तरफ से एक बार फिर अमित सिहाग चुनावी मैदान में रहने वाले हैं। जेजेपी की तरफ से दिग्विजय चौटाला पर विश्वास जताया जा रहा है। जेजेपी की तरफ से दिग्विजय चौटाला डबवाली सीट से चुनावी मैदान में रहेंगे। डबवाली सीट की अगर बात करें, डबवाली सीट पर चौटाला परिवार की पुरानी पैतृक सीट कह सकते हैं। इस सीट पर उनके कई बार विधायक बने हैं। अगर बात करें अमित सिहाग की, वो भी उनके एक पारिवारिक सदस्य कह सकते हैं, उनके परिवार कुनबे में आते हैं दिग्विजय चौटाला के। और बीजेपी की तरफ से इस सीट पर सबसे आगे आदित्य चौटाला का नाम चल रहा है। यानी अगर बीजेपी की तरफ से आदित्य चौटाला को टिकट दे दी जाती है जो, और जेजेपी की तरफ से दिग्विजय चौटाला चुनावी मैदान में होंगे और कांग्रेस की तरफ से अमित सिहाग चुनावी मैदान में रहेंगे, तो यूं मानकर चलिए जो चौधरी देवीलाल का परिवार है, कुनबा है, उनकी आमने सामने की लड़ाई यहाँ पर रहने वाली है। दिग्विजय चौटाला अपनी जो पुरानी पैतृक सीट है उस सीट से चुनावी मैदान में रहने वाले हैं। अब देखना होगा क्योंकि सिरसा सीट जिले की सीट है, इस सीट पर दिग्विजय चौटाला कितना कड़ा मुकाबला यहाँ पर दे सकते हैं। अमित सिहाग कांग्रेस के मौजूदा विधायक है, डॉक्टर के वी सिंह के वो बेटे हैं, उनको एक बार फिर कांग्रेस की टिकट मिलने जा रही है। इस सीट पर सिरसा सीट से लोकसभा सांसद कुमारी शैलजा बन चुके हैं, यहाँ पर सांसद कांग्रेस का। तो ऐसे में और ये सीट पुराने समय की अगर बात करें लोकदल की मजबूत सीटों में गिनी जाती थी, लोकदल का बड़ा लंबा वोट बैंक होता था इनेलो की तरफ से। यहाँ पर कि कौन चुनावी मैदान में रहेगा, किस तरीके से इनेलो का जो चुनावी लड़ाई वो यहाँ पर रहने वाली है, तो कहीं ना कहीं जो डबवाली सीट है इस पर भी काफ़ी दिलचस्प लड़ाई देखने को मिलेगी।
अच्छा देखिए, इधर जुलाना सीट की भी हम चर्चा कर लें तो अमरजीत ढांडा को लेकर विश्वास जताया जाता है कि उन्हें इस सीट पर जेजेपी उतार सकती है। जुलाना सीट का क्या कुछ मुकाबला नजर आता है और अमरजीत ढांडा को लेकर जिस तरह पार्टी आश्वस्त है कि उन्हें इस सीट पर उतारा जाना चाहिए, क्या कुछ इस पूरी सीट पर हम माहौल देखते हैं, क्या त्रिकोणीय मुकाबला इस सीट पर होगा?
देखिए, जुलाना सीट की अगर बात करें, जुलाना सीट से फिलहाल विधायक अमरजीत ढांडा है। एक बार फिर जेजेपी की तरफ से उनको इस सीट से टिकट दी जा रही है। वहीं अगर जुलाना सीट के पिछले इतिहास की बात करें, परमिंदर ढुल उनसे पहले विधायक बने थे। कहना कि इस, इस, इस सीट पर लंबे समय तक लोकदल का भी कब्जा रहा है, कांग्रेस के भी कई, कई बार यहाँ से विधायक बने हैं। इस सीट पर भी लड़ाई काफ़ी दिलचस्प रह सकती है। हालांकि जेजेपी की तरफ से अमरजीत ढांडा की टिकट तो कन्फर्म है, लेकिन दूसरे दलों में कौन चुनावी मैदान में रहेगा। बीजेपी भी इस सीट पर समीकरण बैठाने में लगी हुई है। बीजेपी समीकरण देख रही है कि इस सीट से किसी जाट उम्मीदवार को टिकट दिया जाए, किसी ब्राह्मण पर दाव खेला जाए। वहीं कांग्रेस की बात करें, कांग्रेस में इस सीट के काफ़ी लंबे का, काफ़ी कई कई दावेदार इसी इस सीट पर। कांग्रेस समझ नहीं पा रही कि किसे चुनावी मैदान में उतारे। परमिंदर ढुल का अपना दावा बनता है। विनेश फोगाट, जिनको लेकर चर्चा है कि उन्होंने आज भी राहुल गांधी से मुलाकात की है। विनेश फोगाट या उनके परिवार को लेकर भी इस तरह की चर्चा है कि विनेश फोगाट के परिवार से कोई जुलाना सीट से चुनावी मैदान में हो सकता है। वहीं जो कांग्रेस की आम आदमी पार्टी से गठबंधन की चर्चाएं चल रही है, अगर ये आम आदमी पार्टी की तरफ से जुलाना और जींद की सीटों पर अपना क्लेम किया गया है, जो जो आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुशील गुप्ता, जो उनका पैतृक गांव है वो जुलाना सीट में आता है, तो कहना कि कांग्रेस इस सीट में पशुपेश में किस सीट का क्या किया जाए। वहीं जो समाजवादी पार्टी से भी गठबंधन की चर्चाएं को चल रही है, कांग्रेस की जो दो सीटों को लेकर बातचीत चल रही है, उनमें से समाजवादी पार्टी एक सीट पर जुलाना पर भी अपना क्लेम कर रही है, क्योंकि जो समाजवादी पार्टी के बड़े नेता है लाट संजय लाठर, वो चाहते कि उनके बेटे इस सीट पर चुनाव चुनावी मैदान में हो। यानी ये अभी स्पष्ट नहीं है इस सीट से कांग्रेस का उम्मीदवार होगा या गठबंधन के तहत ये समाजवादी पार्टी या आम आदमी पार्टी के पास सीट जाएगी। हालांकि बीजेपी भी इस सीट पर समीकरण बैठाने में लगी हुई है।
बिल्कुल, तो इस सीट को लेकर हालांकि कांग्रेस भी स्पष्ट नहीं है। अब हम बात चरखी दादरी सीट की भी कर लेते हैं। चरखी दादरी सीट को लेकर भी देखिए चर्चाएं चल रही हैं कि जेजेपी ने लगभग अपने नाम को फाइनल कर लिया है और राजीव फोगाट का चेहरा यहां पर हो सकता है संभावित उम्मीदवार के तौर पर सामने आए। तो इस सीट पर क्या समीकरण बनते नजर आते हैं अनिल?
देखिए, चरखी दादरी सीट की अगर बात करें, चरखी दादरी से जेजेपी की तरफ से राजदीप फोगाट का टिकट तय है। जो आज लिस्ट आएगी उसमें राजदीप फोगाट को चरखी दादरी से जेजेपी टिकट देने जा रही है। चरखी दादरी से पूर्व में विधायक रह चुके हैं राजदीप फोगाट। और अगर दूसरे दलों की अगर बात करें, बीजेपी की तरफ से लगभग सुनील सांगवान का नाम यहाँ पर फाइनल माना जा रहा है। सुनील सांगवान ने दो दिन पहले बीजेपी में वो शामिल हुए थे, वो पूर्व अधिकारी रह चुके हैं, पूर्व जेल अधीक्षक रह चुके हैं। उन्होंने तीन दिन पहले वीआरएस लिया था, दो दिन पहले वो बीजेपी में शामिल हो गए। तो बीजेपी में उनका दावा काफ़ी मजबूत माना जा रहा है। सुनील सांगवान के पिता सतपाल सांगवान पूर्व में विधायक रह चुके हैं, वो मंत्री, दो दो बार मंत्री वो रह चुके हैं।
जी।
तो ऐसे में उनका अपना एक वोट बैंक है, उनका उस वोट बैंक के आधार पर कहीं ना कहीं बीजेपी इस सीट पर अपना अपना दावा मजबूत मानती है। इसके अलावा दूसरे चेहरों की बात करें, सोमवीर सांगवान जो फिलहाल चरखी दादरी से निर्दलीय विधायक हैं, उनका इस सीट पर अपना दावा वो, वो कांग्रेस के साथ चले गए थे। हालांकि वो कांग्रेस में शामिल नहीं हुए थे, लेकिन वो टिकट कांग्रेस से मांग रहे हैं। और, और सोमवीर सांगवान की तरफ से कहा गया है कि अगर उनको टिकट नहीं मिली तो निर्दलीय तौर पर वो चुनावी मैदान में होंगे, यानी उन्होंने ऐलान कर रखा है कांग्रेस ने टिकट दिया तो ठीक बात है, अगर टिकट नहीं दिया तब भी वो चुनाव लड़ेंगे। कांग्रेस की बात कर लेते हैं, कांग्रेस के पास एक विकल्प के तौर पर सोमवीर सांगवान हो सकते हैं, लेकिन सोमवीर सांगवान की टिकट अभी कंफर्म नहीं है।
जी।
मनीषा सांगवान जो लंबे समय से कांग्रेस की टिकट मांग रही है, उनका अपना दावा दावा है।
जी।
मनीषा सांगवान भी कांग्रेस टिकट की एक मजबूत दावेदार है। इसके अलावा विनेश फोगाट के नाम को लेकर चरखी दादरी से भी चर्चा होती है कि विनेश फोगाट, क्योंकि जो उनकी बहन है बबीता फोगाट, वो चरखी दादरी से पिछला विधानसभा चुनाव लड़ चुके, तो विनेश फोगाट के नाम को लेकर यहाँ पर भी चर्चा होती है कि विनेश फोगाट को चरखी दादरी से कांग्रेस की टिकट दी जा सकती है।
जी। जी। बिल्कुल अनिल, देखिए विनेश फोगाट के नाम को लेकर कांग्रेस की तरफ से चर्चा चल रही है।